Ishq Nibhaja Mahiya. Well, Fahmaan Khan का ये जो गाना है नया, मतलब इसने बवाल काटा हुआ है। मतलब बहुत सारे रिव्यूज़, बहुत सारे you know ऐसे रिएक्शंस मैं अभी फ़िलहाल यूट्यूब पर देख रहा हूँ जिसमें ऐसा कहा जा रहा है कि ishq nibhaja mahiya जिसको डायरेक्ट किया है Fahmaan Khan ने, वो सॉन्ग के बारे में कुछ अच्छे रिव्यूज़ नहीं आ रहे हैं। वेल, uh, जब आप सॉन्ग को सुनते हो तो आपको वो फील होता है, एक एक जो शब्द है, वर्ड है एक एक, वो आपको फील होता है। मतलब वो सीधा आपके दिल से कनेक्ट होता है वर्ड, वो शब्द आपके कनेक्ट होते हैं, लिरिक्स बहुत अच्छे हैं। और तबिश पाशा का ये जो सॉन्ग है, मतलब बाकी सॉन्ग्स की तरह ही इस गाने में भी एक you know एक अलग ही एक इमोशनल कनेक्ट है जो सीधा फैन से कनेक्ट होता है। बहुत ही सूदिंग सॉन्ग है, बहुत ही प्यारा सॉन्ग है। और Fahmaan Khan का पहला ऐसा गाना है जिसे उन्होंने खुद डायरेक्ट किया है। मतलब एक्टिंग में तो लोहा मनवा चुके हैं अपना Fahmaan Khan, और अब एक्टिंग के साथ साथ वो इस गाने को डायरेक्ट करके देखिए डायरेक्शन की दुनिया में भी कदम रख चुके हैं। और क्या खूब गाना उन्होंने डायरेक्ट किया है। देखिए, मेरे को दूसरों के रिव्यूज़ तो नहीं पता है, लेकिन मेरे हिसाब से ये गाना जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा सूदिंग है। मतलब आप एक बार सुनते हैं तो आपको बार बार ये सुनने का मन करता है गाना। और मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ही दिन की बात है और ये गाना आपके ट्रेंडिंग लिस्ट में भी डेफिनेटली आ जाएगा, क्योंकि जिस हिसाब से इस गाने का म्यूज़िक है, जिस हिसाब से कंपोजिशन है, लिरिक्स हैं, मतलब बहुत ही प्यारा गा, गाना है। और मुझे ऐसा लगता है कि Fahmaan Khan का बेस्ट पीस ऑफ वर्क अगर कुछ गाने रहेंगे तो उनमें से डेफिनेटली ये गाना और ये काम भी उनका डेफिनेटली रहने वाला है। Fahmaan Khan ने बहुत अच्छा काम किया है डायरेक्शन के मामले में। एक्टिंग के बाद अब वो डायरेक्शन की दुनिया में भी देखिए बहुत अच्छे से अपने पैर जमा चुके हैं, मतलब अपने पैर जमाने की ओर अग्रसर हैं, मतलब उसी तरफ आगे बढ़ रहे हैं। एंड uh, मैं Fahmaan Khan को बहुत ज़्यादा बेस्ट विशेज़ देता हूँ, बहुत ज़्यादा you know all the best wishes हैं उन्हें। फैंस की तरफ से तो मिल ही रही हैं, बाकी uh, मेरी तरफ से भी उनको बहुत सारी बेस्ट विशेज़ हैं क्योंकि ये गाना वाकई में बहुत अच्छा है। और uh, दूसरों के रिव्यूज़ का तो पता नहीं, लेकिन मेरे हिसाब से uh, ये गाना जो है वो definitely one of the best आप कह सकते हो रिसेंट टाइम्स का, करंट टाइम्स का one of the best song ये है। और डेफिनेटली दिल को छू जाने वाली ये परफॉर्मेंसेस हैं। बाकी आपको कैसा लगा ये गाना? और आ, मैं कुछ कमेंट्स ये भी पढ़ रहा था कि आप आजकल बहुत कम वीडियोस हमें बना रहे हैं या कुछ कम you know interact कर पा रहे हैं। तो देखिए, रीज़न बीइंग, रीज़न उसका ये है कि थोड़ा सा तबीयत जो है वो थोड़ी सी नासाज है काफ़ी समय से, मतलब काफ़ी टाइम से थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है। Like earlier I was diagnosed with dengue, और डेंगू से ठीक होने के बाद वो You know थोड़े से सिम्टम्स कहते हैं ना, जैसे थोड़ा सा एक वीकनेस रह जाती है या फिर बहुत सारी ऐसी चीज़ें रह जाती हैं you know जो कि आपको विद टाइम ही आप रिकवर कर पाते हो। तो अभी रिकवरी मोड पर हूँ और uh, साथ ही साथ मुझे ऐसा लगा कि डेफिनेटली Fahmaan Khan के सॉन्ग पर मुझे वीडियो बनाने चाहिए और uh, तो मैं एक वीडियो लेकर आ गया Fahmaan Khan के नए सॉन्ग को लेकर। बाकी आप बताइए आपको कैसा लगा और डेफिनेटली अगर आप मुझे मेरे वीडियोस को मिस कर रहे हैं तो ये देखकर मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि एक कनेक्शन होता है ना, मतलब जैसे आपका आपके आइडल्स के साथ कनेक्शन है वैसे ही मेरा भी एक कनेक्शन बन चुका है मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं। तो प्लीज़ आप और सब्सक्राइबर्स जुड़िए मेरे यूट्यूब चैनल के साथ, क्योंकि अभी फ्यूचर में बहुत ज़्यादा काम करना है, फ्यूचर में बहुत आगे तक काम करना है हमें साथ में। बहरहाल इस वीडियो को लेकर क्या है आपकी राय कमेंट सेक्शन में हमें लिखकर ज़रूर बता दीजिएगा। बाकी एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे यूट्यूब चैनल को, which is journalist Himanshu Soni. नमस्कार।